स्टूडेंट्स को और Beginners को बहुत ज़्यादा डाउट होता है कि एग्जैक्टली BIM क्या होता है, और इवन जब वो स्टार्ट करते हैं तो उनको ये नहीं मालूम होता है कि एग्जैक्टली BIM क्या होता है। वो सिर्फ सॉफ्टवेयर्स के पीछे भागने लगते हैं और वो समझते हैं कि सॉफ्टवेयर्स ही BIM है। So hello everyone, my name is Meraj and you are watching Phyzital Shikshak. इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कम्प्लीटली BIM क्या होता है। एक अगर आप बिगिनर हो, आज ही जानने की कोशिश कर रहे हो कि BIM क्या है, तो इस वीडियो को देखने के बाद में आपका पूरा फंडा क्लियर हो जाएगा कि BIM एग्जैक्टली होता क्या है और उसको यूज़ क्यों करते हैं। सो, ये वीडियो लास्ट तक देखना, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर कर दो उन लोगों के साथ जिनको सच में ये सीखने की ज़रूरत है। So without wasting any time, let's get started. So मैंने ऑलरेडी नोट्स बना रखे हैं, वो नोट्स को मैं एक एक करके आपको पूरा समझाते जाऊंगा सो that come time में मैं आपको ज़्यादा नॉलेज दे पाऊँ। ठीक है, तो let's start. सबसे पहले ओवर द वॉल सिंड्रोम सीखने से पहले, उसके बारे में जानने से पहले एक टर्म है जो मैंने अभी यूज़ भी किया, जो कि है A E C, A E C industry, जिसको बोलते हैं आर्किटेक्चर, इंजीनियरिंग और तीसरा क्या है, कंस्ट्रक्शन। तो आर्किटेक्चर, इंजीनियरिंग, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज को बोलते हैं। पूरे BIM के अंदर में जो भी पूरी इंडस्ट्री है उसको बोलते हैं architecture, engineering, construction industry. Got it? तो आ जाते हैं ओवर द वॉल सिंड्रोम पे। ठीक है, सिंड्रोम का मतलब क्या होता है? सिंड्रोम का मतलब होता है बीमारी या कुछ भी ऐसा चीज जो गलत हो, राइट। तो आ, पहले क्या काम होता है, एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक जनरल एग्जांपल ले लेते हैं कि पहले कैसे काम हुआ करता था। ठीक है, मैं सिर्फ Civil Engineering इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे ओवरऑल इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ। एक जनरल एग्जांपल देके मैं आपको समझाऊंगा कि पहले क्या होता था, उसको ओवर द वॉल सिंड्रोम क्यों बोला जाता था। फॉर एग्जाम्पल, एक आदमी है, एक आदमी आया, उसको क्या था, एक कार बनवानी थी। ठीक है, तो वो गया ऑटो फैक्ट्री में, ठीक है, ऑटोमोबाइल फैक्ट्री में गया, just we are taking an example, automobile factory में गया, वहाँ के मैनेजर से मिला। ठीक है, मैनेजर से मिला और अपनी रिक्वायरमेंट्स बताई कि मुझे एक कार चाहिए जो कि थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, हैचबैक होनी चाहिए, थोड़े रोबस्ट होनी चाहिए, ये सारी चीज़, मतलब रिक्वायरमेंट बता दी उसने अपनी। तो ये रिक्वायरमेंट बताने के बाद में मैनेजर ने क्या किया, अब वो सारी जो भी इंफॉर्मेशन थी डिज़ाइनर को दे दी। ठीक है, तो डिज़ाइनर ने क्या किया, एक आ, कुछ कार डिज़ाइन किया कि अच्छा ऐसा ऐसा पार्ट्स होना चाहिए, ऐसा ऐसा पार्ट्स होना चाहिए, और फिर अपना डिज़ाइन बोल दिया, अपना जो भी इंस्ट्रक्शन थे उसने क्या किया, थ्री डी आर्टिस्ट को बोल दिया कि भाई ऐसा ऐसा कुछ बना दे। ठीक है, तो थ्री डी आर्टिस्ट ने क्या किया, फिर आ, उसका कुछ इंस्ट्रक्शन लिया, अपना कुछ इंस्ट्रक्शन ऐड किया, आ, अपना काम करके उसने एक पूरा मॉडल बनाया, एक अच्छा सा कार का मॉडल बनाया और उसने मैन्युफैक्चरिंग टीम को दे दिया कि चलो अब ये मैन्युफैक्चर करना चालू करो पूरा कार। तो मैन्युफैक्चरिंग टीम ने क्या किया, जो भी इसके तरफ से कुछ भी इनपुट आया था और अपना इनपुट को ऐड करके उसने एक क्या कर दिया, एक व्हीकल बना दिया। ठीक है, अब व्हीकल तो बना दिया, बट बाद में देखा जब फाइनल जो आउटपुट निकल के आया, प्रोडक्ट निकल के आया, तो चाहिए क्या था? कार। बन के क्या निकला? ट्रक। क्यों क्यों ऐसा निकला? ऐसा इसलिए निकला कि सबने अपना अपना काम करके किसी और को दे दिया, बट काम को क्रॉस चेक नहीं किया कि मैंने उसको इंस्ट्रक्शन दी है, उसने वो इंस्ट्रक्शन फॉलो किया है कि नहीं फॉलो किया है। तो क्या हो गया, इन सभी के बीच में एक एक दीवार है, वॉल, ठीक है। तो सबने क्या किया, ओवर द वॉल अपना पूरा इंस्ट्रक्शन भेज दिया, बट दोबारा इंस्ट्रक्शन लिया नहीं कि क्रॉस चेक किया नहीं कि जो चीज़ मैंने किया है वो चीज़ तुमने किया नहीं किया करके, ठीक है। इसलिए क्या हुआ कि जो इंस्ट्रक्शन स्टार्टिंग में दी गई थी बनाने के लिए, इतना मिसमैच हो गया, एडिशन होने लगा सबका कि बाद में जाके बनाना कुछ और था, बना कुछ और दिया, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल है अपना ओवर द वॉल सिंड्रोम का। तो सबसे पहले क्या होता है, कोई भी प्रोजेक्ट का फेज क्या होता है, रिक्वायरमेंट। तो रिक्वायरमेंट या ड्रीम हुआ, ठीक है। किसी ने ड्रीम देखा और फिर ड्रीम क्या देखा कि टू बी एच के बनाना है, किसी आदमी ने देख बनाया, सोचा, तो उसने आर्किटेक्ट को बताया, आर्किटेक्ट ने क्या किया, अपना काम कर दिया और अपना काम करके स्ट्रक्चरल इंजीनियर को दे दिया कि हाँ भाई अब इसका स्ट्रक्चरल जो भी डिटेलिंग है, कॉलम बीम जो भी बनाना वो तू बना दे। स्ट्रक्चरल वाले ने अपना काम करके साइट वाले को दे दिया। अभी साइट वाले क्या पास कौन कौन सा काम है, आर्किटेक्चर का और स्ट्रक्चर का काम, दो काम आ गया साइट वाले के पास। अब साइट इंजीनियर ने क्या किया, वही सेम ड्राइंग्स को फॉलो करके कंस्ट्रक्शन करा दी। अब बाई प्रोडक्ट क्या निकला, लास्ट में जो प्रोडक्ट अपने को चाहिए था, लास्ट में जो आउटपुट चाहिए था, क्या चाहिए था, टू बी एच के, राइट। तो साइट इंजीनियर ने क्या समझा, टू बी एच के का मतलब चार रूम, दो रूम, एक हॉल, एक किचन, समझ रहे हो। तो उसने क्या किया, टू बी एच के की जगह चार रूम बनवा दिया। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि क्योंकि मिसकम्युनिकेशन हुआ, मिसकम्युनिकेशन हुआ और एक ने अपना काम करके दूसरे को दिया, दूसरे ने तीसरे को दिया, तीसरे ने चौथे को दिया, बनाना कुछ और था, बना कुछ और दिया, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, ओवर द वॉल सिंड्रोम, ठीक है। तो अब इश्यू क्या आता है ये जान लो, धीरे धीरे ये पूरा टर्म्स जान लो। अभी इसके बाद से जैसे ही BIM बताऊंगा पूरा क्लियर हो जाएगा कि BIM यूज ही क्यों करते हैं, चाहे BIM होता क्या है, ठीक है। तो अभी ये जान लो कि ओवर द वॉल सिंड्रोम होने के वजह से इश्यूज क्या आते हैं, ठीक है। सबसे पहला तो हम ऐसे ही जान गए कि सब बहुत ज़्यादा एरर्स आते हैं, बनाना कुछ और होता है, बना कुछ और देते हैं, करेक्ट। फिर उसके बाद से एरर्स आए तो क्या हुआ, अब उस एरर्स को सही भी तो करना है कि अब मान के चलो कंस्ट्रक्शन हो गई, तो कंस्ट्रक्शन होने के बाद क्या करना पड़ेगा, अब रीवर्क होगा। गलत काम हो गया, चार रूम टू बी एच के के चार रूम बन गया, तो टू रूम्स को तो वैसे ही रखना पड़ेगा, बाकी दो जो रूम है उसको तोड़ के फिर उसको एक हॉल एक किचन बनाना पड़ेगा, करेक्ट।
तो क्या हुआ, रीवर्क हुआ। अब रीवर्क होने से क्या होता है, रीवर्क जैसे मान के चलो आपने कोई काम दो दिन में करना था, वो दो दिन में आपने काम कर दिया, लेकिन गलत किया, पहले तो गलत कर दिया, फिर उसके बाद रीवर्क किया, गलत कर दिया तो उसको तोड़ के बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी, एक्स्ट्रा टाइम लगेगा। तो ये सारे क्या हैं, इश्यूज हैं। और बहुत सारे और भी चीज़ें होते हैं, मैन पावर बहुत ज़्यादा लगता है, फिर उसके बाद से मशीनरी कॉस्ट होती हैं, फिर उसके बाद से बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐड होती रहती हैं अगर ऐसा इशू आता है तो, ठीक है। तो बेसिकली अपने को फंडा समझ में आ गया कि क्या क्या इशू होते हैं ओवर द वॉल सिंड्रोम की वजह से। मतलब क्या है, जो कन्वेंशनल प्रोसेस है जो पहले यूज़ किया जाता था। ये तो था अपना पहला टर्म, आई होप ये क्लियर होगा आपको। अभी आता है दूसरा टर्म जिसको बोलते हैं प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, ये दो जो मैंने पहला बताया ये दूसरा बता रहा हूँ। प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल क्या होता है, पहले जान लो कि लाइफ साइकिल क्या होता है, ठीक है। लाइफ साइकिल ऐसे समझते हैं जैसे अपन लोग हैं। सबसे पहले क्या होता है, हम पैदा होते हैं, पैदा होने के बाद हमारा चाइल्डहुड आता है, चाइल्डहुड में थोड़े बड़े और होते हैं तो क्या होता है, हम टीनेजर होते हैं, फिर थोड़े बड़े होते हैं तो क्या होता है, हम यंग एडल्ट्स हो जाते हैं, फिर बड़े होते हैं, टाइम बीतते जाता है, हम ओल्ड हो जाते हैं, फिर हमारी डेथ हो जाती है, राइट। <clears throat> ये क्या है, एक साइकिल है, एक लाइफ साइकिल है, राइट। तो वैसे ही सेम टू सेम एक प्रोजेक्ट का वही चीज़ यहाँ पे लिखा हो, इनिशिएशन टू क्लोजर, मतलब बर्थ टू डेथ, एक एग्जाम्पल ले सकते हो आप। <clears throat> वही सेम चीज़ हमारे AEC इंडस्ट्री में भी होता है कि कोई भी प्रोजेक्ट स्टार्ट टू एंड कितने सारे स्टेप्स हैं उसके अंदर में, उस पूरे स्टेप्स को बोलते हैं प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल, ठीक है। <clears throat> तो अभी इसको थोड़ा समझ लेते हैं थोड़ा डिटेल में कि प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल एग्जैक्टली होता क्या है। अब AEC इंडस्ट्री में कैसा प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल होता है। पहले मैं भी बताया, पहले मैंने बताया कि ड्रीम होता है कंसेप्ट, पहले ड्रीम आता है किसी को भी या फिर कोई रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। फिर उसके बाद से आर्किटेक्ट, इंजीनियर या जो भी लोग होते हैं वो क्या करते हैं, एक कंसेप्ट डिज़ाइन बनाते हैं, एक कंसेप्ट बनाते हैं कि हाँ ऐसा ऐसा कुछ बिल्डिंग दिखेगा, या रेक्टेंगुलर शेप होगा, ऊपर में टॉप में क्राउन होगा, कुछ नीचे में ऐसा बेसमेंट होगा, ऐसा करके एक बेसिक सा डिज़ाइन तैयार करते हैं, उसको बोलते हैं कंसेप्चुअल डिज़ाइन। तो कंसेप्ट फेज हो गया, ठीक है। फिर वैसे फिर प्लान करते हैं, शेड्यूल करते हैं, कब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगा, कब एक्सकेवेशन होगा, कब हमारा कॉलम इरेक्शन होगा, कब स्लैब इरेक्शन स्लैब पड़ेगा, फिर उसके बाद से आर्किटेक्चरल वॉल कब बनेगी, स्लैब कब पड़ेगा, मतलब बेसिक बेसिक चीज़, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ जो भी हैं उनको प्लान किया जाता है, शेड्यूल किया जाता है। तो प्लानिंग फेज हो गया। फिर डिज़ाइन फेज, तो जो भी चीज़ हमने ये कंसेप्ट में बनाया था ना, वो एज अ इमेजिनेटिव थिंग था, uh, उसको इमेजिन करके बनाया गया हुआ था। अभी उसको क्या करने का है, डिटेल में बनाने का है <clears throat> कि अच्छा ठीक है रेक्टेंगल बनाया है तुमने, रेक्टेंगुलर बिल्डिंग दिख रही है तो उसकी हाइट यहाँ से यहाँ फाइव मीटर होगी, यहाँ से यहाँ सिक्स मीटर होगी, उसकी लेंथ एक्स होगी, वाई विड्थ वाई होगी, या फिर उसका कलर ये होगा, डिफरेंट डिफरेंट चीज़। तो उसको बोलते हैं डिटेल डिज़ाइन। फिर उसके बाद से वो डिटेल डिज़ाइन क्या होता है, साइट पे जाता है, कंस्ट्रक्शन होता है, और कंस्ट्रक्शन होने के बाद में क्या होता है कि जब लोग रहने लगते हैं तो बिल्डिंग्स में कुछ इशू होता है, कभी लाइट ख़राब हो गया, कभी किसी का पंखा टूट गया, कभी किसी का फर्श टूट गया, तो ये क्या होता है, मेंटेनेंस में आता है तो और ऑपरेशंस में, तो वहाँ वो एक अलग फेज हो गया। ये डिफरेंट चीज़ मैं फेज क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये स्टेप्स हैं। जैसे लाइफ साइकिल में मैंने बोला ना कि अपने लाइफ साइकिल में क्या होता है, चाइल्डहुड आता है, फिर टीनेजर हम होते हैं, फिर यंग एडल्ट होते हैं, ये सारी चीज़ क्या है, फेजेस हैं। तो वैसे ही प्रोजेक्ट में भी इसको बोलते हैं प्रोजेक्ट फेजेस, याद रखना, ठीक है। वही चीज़ मैंने बताया ही, बेसिक ज्योमेट्री होती है कंसेप्ट में, डिज़ाइन में थोड़ा मोर डेटा और ऐड कर देते हैं, कंस्ट्रक्शन स्टेज में और डेटा ऐड करके उसको कंस्ट्रक्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल, करेक्ट। तो अभी क्या है कि हमें हर एक स्टेज पे ना अलग अलग तरीके की इंफॉर्मेशन चाहिए रहती है। वही मैंने यहाँ बताया ना, कंसेप्ट में क्या था, बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन चाहिए था कि हाँ कि ऐसा कुछ रेक्टेंगल रेक्टेंगल होना चाहिए। डिज़ाइन स्टेज में क्या था, थोड़ा और डेटा होना चाहिए। कंस्ट्रक्शन स्टेज में थोड़ा और डेटा होना चाहिए। मतलब क्या है, अलग अलग तरीके का डेटा हमें अलग अलग प्रोजेक्ट फेज में चाहिए रहता है, ठीक है। बस अभी ये दो चीज़ याद रखना, ठीक है। अब जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो बिल्कुल याद रखना है आपको कि आ, सबसे पहले क्या है, प्रॉब्लम क्या फेस किया हमने, पहले वाले में फेस किया हमने कि जो भी लोग थे ना वो अपना काम करके किसी और को दे दे रहे थे, लेकिन फिर उसके बाद से एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे कि हाँ ये डेटा मैंने दिया है, ये डेटा तुमने दिया है, हम दोनों देख लेते हैं हमारे में कुछ इशू आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, कोलैबोरेशन, कि लोग एक दूसरे से बात करें कि हाँ ठीक है तू मेरा काम देख, मैं तेरा काम देखता हूँ, और देन उसके बाद में जो भी इशू होगा सॉर्ट आउट कर लेंगे, कोलैब करना, करेक्ट। तो पहले कोलैबोरेशन नहीं होता था, करेक्ट। फिर उसके बाद में क्या था, three D model with required information as per project stage. अभी क्या था, मैंने यहाँ पे बताया अलग अलग प्रोजेक्ट स्टेज था। तो जो कंस्ट्रक्शन प्रोफेशनल थे ना, उन लोग ने जाना कि थ्री डी मॉडल एक बनाते हैं, वो थ्री डी मॉडल में क्या करने का है, हर स्टेज के हिसाब से, जैसा मान के चलो अगर कंसेप्ट स्टेज है अपना, तो कंसेप्ट स्टेज के अकॉर्डिंग में उसमें इंफॉर्मेशन डाल देंगे या उसको डिज़ाइन कर देंगे। अगर डिज़ाइन स्टेज है तो उसके हिसाब से बना देंगे, कंस्ट्रक्शन स्टेज है तो उसके हिसाब से बना देंगे, ठीक है। तो ये दो हमारे पास प्रॉब्लम आई। तो अब उस प्रॉब्लम का सल्यूशन आता है, ठीक है। ये जो दो प्रॉब्लम था, कोलैबोरेशन और दूसरा अलग अलग स्टेज पे हमें अलग अलग तरीके के इंफॉर्मेशन चाहिए थी, वो चीज़ का। तो उसको सॉल्व करने के लिए एक टर्म लाया गया जिसको बोलते हैं B I M, building information modelling.